अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my YouTube channel. मुझे सबसे ज़्यादा क्वेश्चन किया गया है कि tariq भाई पे आउट्स पे कोई वीडियो बना दें, तो आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ पे आउट पे एक मुकम्मल सीरीज़, जिसको यूज़ करते हुए, जिसको वॉच करते हुए आप अपने पे आउट्स ले सकेंगे, वो भी पाकिस्तान में रहते हुए। सिंपल उसमें आपको बताऊंगा कि आपने UK की कंपनी कैसे बनानी है, UK कंपनी बनाने के लिए क्या क्या रिक्वायरमेंट होती है, कौन से डॉक्यूमेंट्स आपको चाहिए होते हैं। तो आज की वीडियो में मैं शुरू से लेके एंड तक जो बेसिक चीज़ें हैं वो सारी आज आपके सामने रखने वाला हूं। तो सिंपल इस वीडियो को स्किप नहीं करना, वीडियो पूरी देखनी है। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इसको आपने सब्सक्राइब कर लेना है। और अगर आप give AWAY में शामिल होना चाहते हो तो मैंने डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दिया हुआ है, आपने उस चैनल को सब्सक्राइब करना है। और जैसे आप मुझे इस चैनल पर सपोर्ट करते हैं वैसे उसी चैनल पर आपने मुझे सपोर्ट करना है। तो चलते हैं लैपटॉप की स्क्रीन पे और जाके UK की कंपनी बनाने में और जो जो रिक्वायरमेंट्स हैं सब कुछ जानते हैं। तो चलें लैपटॉप की स्क्रीन पे। तो हम आ गए हैं लैपटॉप की स्क्रीन पे। इधर हम बनाएंगे UK की कंपनी कैसे बनानी है, UK का बिजनेस बैंक अकाउंट कैसे बनाना है और कैसे क्रिएट करना है पेपाल का बिजनेस अकाउंट। ये सारी चीज़ें हम तब बनाते हैं जब हमें फेसबुक की तरफ से पे आउट्स लेने होते हैं और अपना बैंक वगैरह अटैच करना होता है। चूँकि पाकिस्तान एलिजिबल नहीं है, पाकिस्तानी बैंक एलिजिबल नहीं है, तो इसलिए हमें UK कंपनी बनाना पड़ती है और हमें कुछ ना कुछ इन्वेस्टमेंट करनी पड़ती है। अब मैं डेमो क्लास आपको इसलिए दे रहा हूँ कि यहाँ पे आपको तकरीबन इन्वेस्टमेंट करनी पड़ेगी और अच्छी खासी इन्वेस्टमेंट करनी पड़ेगी। डेमो क्लास इसलिए दे रहा हूँ कि जब तक आपके पास कोई मोनेटाइज पेज ना हो तब तक आपने इस तरह की कोई भी कंपनी नहीं बनानी, ताकि आपकी इन्वेस्टमेंट और आपका टाइम बच सके। इसलिए मैं ये डेमो क्लास दे रहा हूँ। नेक्स्ट क्लासेस में मैं आपको स्टेप बाय स्टेप गाइड करूंगा कि हमने कैसे इसके पे आउट लेने हैं, कैसे UK नंबर परचेज़ करना है, कैसे मतलब कंपनी रजिस्टर्ड करवानी है, सब कुछ डिटेल में बताऊंगा। लेकिन आज की क्लास में मैं आपको ओवरऑल बता रहा हूं कि हमने कैसे मतलब UK की कंपनी, UK का बैंक अकाउंट और पेपाल वगैरह क्रिएट करने हैं। तो ये सारी चीज़ें आज मैं आपको डिटेल में बता दूंगा। अगर आज की वीडियो आपको अच्छी लगे तो इसको एक लाइक कर देना, और अगर आपकी इससे रिलेटेड कोई मसला हो या आपको कोई क्वेश्चन हो तो काइंडली कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना देना, ताकि मैं आपकी सारी चीज़ें हल कर सकूं। तो सिंपल UK कंपनी बनाने के लिए जो जो चीज़ें दरकार होंगी आज सबसे पहले हम उस पर बात करेंगे। उसके बाद नेक्स्ट क्लासेस में हम सीखेंगे कि उन पर step by step one by one कैसे आगे बढ़ना है। तो सिंपल आप देख सकते हैं, पहला स्टेप ये है कि हमने जो मेन रिक्वायरमेंट होती है ना पे आउट्स लेने के लिए, UK कंपनी होती है, UK का बिजनेस अकाउंट होता है और बैंक अकाउंट वगैरह होते हैं। तो ये एक बेसिक चीज़ें हैं जो कि हमें ज़रूरी हैं। अब इनको बनाना कैसे है मैं नेक्स्ट स्टेप पे आपको लेके चलता हूँ। ये मैंने एक प्रेजेंटेशन आपके लिए तैयार की हुई है, तो हम नेक्स्ट स्टेप की तरफ बढ़ते हैं। तो सिंपल जैसे ही हम नेक्स्ट स्टेप की तरफ बढ़ते हैं, यहाँ पे हमें देखने को मिल रहा है UK company registration रिक्वायरमेंट्स। मतलब जो UK में हमने कंपनी बनानी है ना, उसके लिए हमें कौन कौन सी चीज़ें दरकार होंगी, ये सारी चीज़ों पे आप डिस्कस करेंगे। उसके बाद नेक्स्ट स्टेप की तरफ बढ़ेंगे। तो सबसे पहली जो चीज़ हमें ज़रूरी है ना, वो UK रजिस्टर्ड एड्रेस ज़रूरी है, ठीक है। उसके बाद हमें UK का फ़ोन नंबर चाहिए होगा, और वो भी हम परचेज़ करेंगे, एड्रेस भी हम परचेज़ करेंगे, UK कंपनी नेम होगा, ये हम कैसे नाम सेलेक्ट करना है, कैसे इसके लिए नाम बनाना है, वो हम अगली वीडियोस में डिस्कस करेंगे। और इन सबको डील करने के लिए हमें एक जीमेल की ज़रूरत होगी। आप जीमेल कोई भी क्रिएट कर सकते हैं, कोई पर्सनल जीमेल क्रिएट करना है आपने, कोई अच्छा सा स्ट्रॉन्ग सा, और इसको हमने सारे काम में यूज़ करना है। तो मैं आपको रेकमेंड करूंगा कि ऊपर वाले जो तीनों पॉइंट्स हैं इनको आपने जैसे ही डील करना है ना, उनके लिए सिर्फ एक ही ईमेल एड्रेस बहुत है, हर किसी के लिए अलग अलग ईमेल आपने नहीं बनाना। सिंपल उसके साथ बताता चलूँ कि यहाँ पे हमें जो टैक्स पड़ेगा उन्नीस परसेंट पड़ेगा, ठीक है, जो कि हमें फाइनेंशियली तौर पे एक साल के लिए देना होगा, और ये उन्हें एक अप्रैल से दो हज़ार इक्कीस से इन्होंने फ़िक्स कर दिया है, ठीक है। उसके बाद हमें जो टैक्स पड़ेगा बारह मंथ के बाद अगर हम पचासी हज़ार पाउंड से ज़्यादा कमाते हैं तो तब हमें उन उनका टैक्स दोबारा लगना होगा, जिसको वी ए टी टैक्स बोलते हैं, ठीक है। लेकिन हम इतनी रेंज तक पहले ही बात है कि पहुँचे नहीं है, और दूसरा अगर हम पहुँच जाते हैं तो तब इस पर हम मज़ीद डिस्कस करेंगे। तो ये चार बेसिक चीज़ें हैं, जब हम UK कंपनी रजिस्टर करवाते हैं तब हम ये चार के चार ऑप्शन हमारे पास मौजूद होने चाहिए। इसके अलावा हमारी UK कंपनी रजिस्ट्रेशन नहीं होगी, ठीक है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, UK एड्रेस परचेज़ करेंगे, ठीक है। कैसे करना है वो आने वाली वीडियोस में बता देंगे। थोड़ा सा ओवरव्यू देता जाऊं क्योंकि यहाँ पे इन्वेस्टमेंट होनी है, तो मैं नहीं चाहता कि आपकी इन्वेस्टमेंट रायगा जाए या आप पहले इन्वेस्टमेंट कर लो और आपके पास कोई मोनेटाइज पेज ना हो या कोई पे आउट्स ना हो, तो तब आपका टाइम भी ज़ाया हो और आपके पैसे भी ज़ाया हो। तो सिंपल उसके बाद फ़ोन नंबर परचेज़ करना है, वो भी आगे चल के बताते हैं। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट स्टेप की तरफ। जैसे ही हम नेक्स्ट स्टेप की तरफ बढ़ते हैं तो तब हमें UK बिजनेस बैंक अकाउंट जो हमने बनाना है ना, उसके लिए हमें जो जो चीज़ें ज़रूरी हैं वो आपके साथ डिस्कस करता चलूँ। सबसे पहले हमें रजिस्ट्रेशन नंबर चाहिए होगा, जो कि हमने पहले ही परचेज़ किया है, पिछले स्टेप पे हमने देखा है कि कैसे परचेज़ करना है, वो आगे वाली वीडियो में बताऊंगा, लेकिन वही नंबर हमारा यहाँ पे चल जाएगा। उसके बाद आपको UK रजिस्ट्रेशन एड्रेस चाहिए होगा, वो भी हम बाय करेंगे, ठीक है, और वो भी हमारा सारे प्रोसेस में चल जाएगा, UK बिजनेस बैंक अकाउंट में भी वो भी लग जाएगा। उसके बाद यूके का फ़ोन नंबर ये भी हम परचेज़ करेंगे, और परचेज़ करने के बाद ये भी हमारे सारे प्रोसेस में एक ही नंबर यूज़ हो जाएगा। और उसके बाद पर्सनल डिटेल, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टेप है, ये हमें बाई नहीं करना पड़ेगा, लेकिन हमें सेल्फ से ये क्रिएट करना पड़ेगा। तो पर्सनल डिटेल कैसे लगानी है इस पे एक मैं डिटेल वीडियो ले आऊँगा आपके लिए, ताकि स्टेप बाय स्टेप आप सीखने में आसानी हो सके। तो ये एक ओवरव्यू है UK बिजनेस बैंक अकाउंट बनाने वक्त जो चीज़ें हमें दरकार हैं, जो डॉक्यूमेंट्स हमें दरकार हैं वो आपके सामने हैं। ये चारों चीज़ें UK बिजनेस बैंक अकाउंट में यूज़ होती हैं। तो ये चारों चीज़ें आपके पास होंगी तो आप अगले स्टेप पे जाएंगे, ठीक है। तो ये वाली चीज़ भी हमें क्लियर होगी कि हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत है। अब नेक्स्ट स्टेप की तरफ बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले एक चीज़ क्लियर करता चलूँ कि आपने ना कोई जुगाड़ नहीं लगाना इस काम में, फिर ना कहना tariq भाई हमें मसला हो रहा है। जुगाड़ जब भी लगाएंगे आपको ये मसला ही करेगा। तो नेक्स्ट स्टेप जब हम आते हैं उसके लिए हमें UK paypal business account बनाने के लिए कौन कौन सी चीज़ें दरकार हैं, अब इस पे बात कर लेते हैं। इसके लिए UK एड्रेस है जो कि हम ऑलरेडी पिछले दो पॉइंट्स पे डिस्कस कर चुके हैं कि ये हमने परचेज़ करना है, यहाँ पे भी ये यूज़ हो जाएगा। UK फ़ोन नंबर आ जाता है, यहाँ पे UK फ़ोन नंबर भी हमारा वही चलेगा जो हम पहले स्टेप में बाय करेंगे। उसके बाद UK का बैंक अकाउंट, ये दोनों चीज़ें हमें ऊपर वाले मिल जाएंगे। जो तीसरे नंबर पे पॉइंट है UK का बैंक अकाउंट, ये हम क्रिएट करेंगे, ठीक है, दोनों चीज़ों को लेके पीछे हम डिस्कस कर चुके हैं। उसके बाद ईमेल एड्रेस जो कि हम खुद सेल्फ से बनाएंगे और एक प्रोफेशनल ईमेल एड्रेस बनाएंगे जो कि हमारे बहुत ही काम आएगा। और उसके बाद लास्ट में पर्सनल डिटेल, पर्सनल डिटेल हम कैसे ऐड करेंगे इस पर एक डिटेल वीडियो आ जाएगी। तो UK PayPal business account बनाने के लिए ये पांच चीज़ें ज़रूरी हैं। अगर हमारे पास ये डॉक्यूमेंटेशन पूरी है तब जाके हम UK PayPal business account बना सकेंगे। ये सारा प्रोसेस हम इंस्ट्रीम एड्स के लिए, इंस्ट्रीम एड्स फॉर लाइफ के लिए जो पे आउट्स निकालने हैं, उसके अलावा कोई फ्री लांसिंग करनी है या कोई अमेज़ोन का या कंपनी वगैरह रजिस्टर करवानी है, ये सारा काम उसके लिए भी चल सकता है, ठीक है। लेकिन हमारा मकसद सिर्फ इंस्ट्रीम एड्स के पे आउट लेना है। वैसे तो बेसिकली मैं पाकिस्तान में रहते हुए पेपाल या मतलब कोई UK की कंपनी यूज़ नहीं करता, लेकिन आपकी नॉलेज के लिए मैं ये सब कुछ कर रहा हूँ और आपके प्यार के लिए ये सब कुछ कर रहा हूँ। वैसे तो मैं इंडिया का पे आउट यूज़ करता हूँ, मेरी टीम में इंडिया के बंदे हैं। तो सिंपल ये सारी चीज़ें अगर आपके पास है तो तब हम पेपाल का बिजनेस अकाउंट बना सकते हैं। तो इस पर भी आपने कोई जुगाड़ नहीं लगाना, सेम दूसरे स्टेपों की तरह, और यहाँ पे भी आपने ओरिजिनल तरीके से ही काम करना है। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट स्टेप की तरफ। तो नेक्स्ट स्टेप में जो हमें देखने को मिल रही है ना, इनकी जो टोटल कास्ट है, जो ये तीनों चारों पॉइंट्स पे हमें जो खर्चा पड़ रहा है वो कितना पड़ रहा है वो मैं आपको बता देता हूँ। अगर आप ये इन्वेस्ट कर सकते हैं तब मुझे आप पर्सनल मैसेज भी कर सकते हैं, क्योंकि मैं आपकी हेल्प के लिए चौबीस घंटे अवेलेबल हूँ। और कोशिश करें कि मिनिमम करें, क्योंकि बहुत ज़्यादा मैसेजेस होने के बावजूद मैं रिप्लाई नहीं कर सकता। तो सिंपल जो टोटल एक्सपेंसिव है ना, वो हमारे UK company registration के लिए बारह जीपीपी लगेंगे हमारे, ठीक है, जो सबसे पहले इन्वेस्टमेंट है। उसके बाद UK रजिस्टर्ड एड्रेस खरीदने के लिए हमारे 46 जीपीपी पर मंथ के लिए लगेंगे और फ़ोन नंबर के लिए बीस डॉलर लगेंगे, ठीक है। UK bank account create करते वक्त हमें सोलह जीपीपी देने पड़ेंगे या हमारे अकाउंट से डिटेक्ट होंगे। इसके ऊपर जो टोटल जो टैक्स या टोटल जो हम कह सकते हैं वीपीएस है वो तीस डॉलर पर मंथ है, ठीक है, जो कास्ट है। और पाकिस्तानी टोटल अमाउंट्स अगर मैं आपको बताऊं कि हमने जो बैंक्स वगैरह क्रिएट करने हैं, UK का फ़ोन नंबर परचेज़ करना है, UK का एड्रेस परचेज़ करना है, इस पे हमें टोटल जो अमाउंट आएगी वो पाकिस्तानी पीकेआर में छब्बीस की आएगी, छब्बीस हज़ार टोटल हमें कॉस्ट आएगी। तो मैं आपको यही रेकमेंड करूंगा कि ये सब कुछ करने से पहले ना अपने पास तीन से चार ऐसे पेजेस तैयार कर लें जिनके आपके पास पे आउट तैयार हो चुके हैं, ठीक है। अगर आपके पास हो चुके हैं तो तब आप रिस्क लें, अदरवाइज़ आप किसी से मांग के भी काम चलाएं या किसी का पुराना पे आउट लगा के भी काम चलाएं तो काम चल सकता है, क्योंकि छब्बीस हज़ार इन्वेस्टमेंट बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट है एक आम बंदे के लिए, एक आम मतलब इंसान के लिए। मैं समझ सकता हूँ, मैं भी लो कैटेगरी से ऊपर आया हूँ, तो it's mean मैं आपको समझ सकता हूँ। तो ये सारा कुछ हमें करने के लिए जो जो स्टेप दरकार होंगे इन पे आगे आपको डिटेल में वीडियो बता दूंगा।
लेकिन फ़िलहाल जो ओवरऑल है ना, ये मैंने आपको बता दिया है। उम्मीद करता हूँ आपको ये चीज़ समझ आ गई है। जिसको समझ नहीं लगी मुझे आ, मतलब पूछ सकता है, कमेंट्स कर सकता है। तो मिलते हैं एक और अच्छी सी वीडियो के साथ, तब तक के लिए मुझे दे इजाज़त, अपने दुआओं में याद रखना। अल्लाह हाफिज़।